क्रिप्टो क्रेंसी में अंतरनिहित विकेंद्री करण का सिध्धान्त, साथ ही बैंकों और अन्य वित्तिय संस्थानों के रूप में मध्यस्थों की अनुपस्थिती, क्रिप्टो क्रेंसी को आज पैसे ट्रांसफर करने का सबसे सुरक्षित और सबसे गुमनाम तरीका बनात जो उच्छ स्तर की सुरक्षा वाला एक आधुनिक क्रिप्टो वालेट है। सुरक्षा के लिए और क्रिप्टो बाजार में अपने अनुभव को यथा संभव सकारात्मक बनाने के लिए उनका पालन करें। पहला नियम अपने वालेट में लॉग इन करने के लिए एक पिन सेट करें और फेस आईडी या टच आईडी सेट करें ताकि केवल आप ही अपने वालेट में लॉग इन कर सकें। ऐसा करने के लिए अपने अप्लिकेशन के सेटिंग सेक्शन पर जाएं फिर सेक्यूरिटी सेक्शन में पिन कोड चुनें अपने वालेट में छह डिजट का पिन सेट करने के लिए स्लाइडर पर क्लिक करें और इसे बदलने के लिए पिन बदलें आपका पिन कोड जटिल ह इसे रैंडम ओर्डर में व्यवस्थित विभिन डिजिट के साथ सेट करें, इससे अनुमान लगाना असंभव हो जाएगा, एक ही नमबर वाले पासवर्ड का उप्योग न करें, जैसे 8888888, आप Face ID, Touch ID सेक्शन में चेहरे या Fingerprint Scan का उप्योग करके, Login पुष्टिकरण को सक कर सकते हैं, दूसरा नियम, ट्रांजेक्शन की पुष्टि को सेट करें, चेहरे या Fingerprint Scan का उप्योग करके, ट्रांजेक्शन पुष्टिकरण सेट करने से आपकी सुरक्षा और बढ़ जाएगी, जिसके बाद कोई भी आपके वालेट से टोकन नहीं भेज पाएगा, ट्रा होनी चाहिए, इन्हें इंस्टॉल करने के बाद इस विकल्प को एक्टिवेट किया जा सकता है, जिसके बाद पहले से सेट पिन कोड Face ID, Touch ID को दर्ज करें, इसके बाद Transaction Confirmation Slider पर क्लिक करें, इसके अतिरिक्त हम आपको अपना वालेट बनाते समय प्राप्त होने वाले स् इसके रूप में Store ना करें और इसे किसी के साथ Share ना करें, सबसे अच्छा और सुरक्षित तरीका ये होगा कि इसे कागज पर लिख लें और सुरक्षित रूप से छिपा दें, इस Manual में हमने जिन आसान नियमों का वर्णन किया है, वे आपको Fund की सुरक्षा में मदद इसलिए हम आपसे इस सरल निर्देश को अल्टिमा एकोसिस्टम के अन्य यूजर्स के साथ Share करने के लिए कहते हैं